तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आईफोन के अंदर आप लोग स्क्रीन में और होम स्क्रीन में आप जादा कस्टुमाइज नहीं कर सकते हैं थोड़ा बहुत आप लोग स्क्रीन में कर सकते हैं लेकिन आप होम स्क्रीन पर जादा कस्टुमाइज नहीं कर सकते हैं वहाँ पर clock और यह सारी चीज़ आप नहीं लगा सकते हैं ति यह सारी चीज़ हम home screen पर करके दिखाएंगे और पूरे तरीके से unique आप screen पर देख सकते हैं और आप इस तरीके से iPhone के home screen पर अगर आप customize कर लेते हैं तो अगर आपका iPhone कोई भी देखता है तो जरूर आपसे बोले करना है Google से वरना आपको इस टोक में अगर कोई पसंद है तो वही आप रख ले तो कोई भी आपको आलफेपर को चूज कर लाना है जिसे यहां पर प्लस वाला इकन पर क्लिक करते हैं और यहां पर फोटोस पर जा करके हम gallery में आते हैं और यहां पर मुझे यह फोटोस पसं लेंगे तो इसका अन्दर हम सारी cuts구ाईज कर दगे अगर आपको फून्ट कर ले कुछ सरिके से करने का बार धन कर लेते हैं और यहां पर 8 पर क्लिक कर लेते हैं अब यहां पर क्या करना है ऐक क्या क्या हूप करना है क्यूभ लॉक्ष्टिूमाइज होम स्कृण की और नहीं होग स्कृण को करना है तो हम जाएंगे तो इसап कि करना है क्पश्ट नि इॉप अब आप wall paper set करते हैं तो वो बलर हो जाता है automatic जैसे आप home screen पर जाते हैं तो क्या करना है आप बलर वाल टोंगल दिख रहा होगा simply set click करेंगे तो यह जो आपका बलर होता है वो unblur हो जाएगा तो इस तरीके से आपको home screen पर आजाएगा और simply आपको करना है एक single page में आपको आप पर application को छोड़ देना है अब आपको क्या करना है कि नीचे आपर जो आपको टोंगल दिख रहा होगा स्वीच करने के लिए उस पर आपको क्लिक करना है जैसी आप क्लिक करेंगे तो पूरा जो आपको home screen होगा वो यहाँ पर खुल जागा जितने भी आपको home screen में application के लिए जगा है तो simply last वाले को का करना है पकड़ करके उसको यहाँ पर first मिलाना है और first में जब लाएंगे और यहाँ पर done पर क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं first में आ चुका है मेरा अब यहाँ पर का करेंगे हम Instagram को यहाँ से उठाएंगे और फिर से जहाँ से हम लाएथ है उसको वही पर रख देंगे तो simply हाँ पर हम click कर लेते हैं यहाँ पर आ जागा और यहाँ पर last में देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एक मेरा पूरे तरीके से एक खाली वाल पेपर बन चुका है जो खाली जगह है अब यहाँ पर हम कश्टुमाइज करने वाल हैं तो सिम्ली करेंगे एक iski-annel उसके बाद हम चलेंगे उस application के अंदर, simply इस पर click करेंगे, जो भी आपको set up करने के लिए application मांग रहा हो, सारी चीज आपको यहाँ फिनिश कर लेना है, और यहाँ पर explore के option पर आना है, simply explore पर आएंगे, तो यहाँ पर बहुत सारे टॉंगल मिलेंगे, जिसे आप set कर सकते हैं चाहे फिर वो small में हो, चाहे फिर वो फिर आपको थोड़ा से medium में हो, और उसके नीचे जाएंगे, तो यहाँ पर large में मिलेगा, तो इसमें से किसी भी को आप सिफ एक को use कर सकते हैं, अगर आपको second use करना है, तो उसके लिए subscription देना पड़ेगा, जो कि around 5-600 यहाँ पर है, हमेशा के लिए lifetime के लिए, तो आप purchase भी कर सकते हैं, वरना अगर आप एक ही को use करना चाहते हैं, तो एक को use कर सकते हैं, तो फिर आपको manage वाले option पर आना है, और यहाँ पर आप देख सकते है, setup transparency लिखा हुआ है, simply आपको उस पर click करना है, यहाँ पर आपको उस photos के लिए ल है, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे एड करते हैं, simply इस करकेंदे करते हैं, simply stronger पर Deceams कर लेते हैं और जिसे हम Manage per Account पर आएंगे, तो यहाँ पर Medium Hashe One पर आता है जो यहाँ पर दिख सकते हैं कुछ इस तरीके से हैं Simply हम इस पर click करेंगे, Impute8 रही हम मेरा पहले से और यहां पर क्या करना है इसको लोकर के नीचे आना है और जैसे आप नीचे आएंगे अप्लिकेशन वाले बार में वह अप्लिकेशन का यहां पर लोगो देखेगा इस पर क्लिक करना है और यहां पर इसमोल वाला साइज है तो इसमोल वाला साइज को स्किप करेंगे और यहां पर Medium पर आएंगे, Simply camera, Alexa,ぜひीप इनक्र पर क्लिक करते हें यहां पर करेंगे, Add widget पर क्लिक कर देते हैं Simply क्या करते हैं, यहां पर देख सकते हैं, add हो चुका है अब यहां पर हम done करते हैं, तो यहां पर देख सकते हैं, पूरे तरीके सा ट्रास्परियंट धीख रहा है और यहां पर जादा आपको डूर व्गारा नहीं दीख रहा है तो आप जिसे इहां पर इदर लाते हैं तो यह अप्लिकेशन हो गया और जश्ट इधर आएंगे तुरंथ यहां पर आपको यह दिख जागा अगर इसे तरीके से आपको कोई औ लीकाशन को ऑफर न हाप करने के बाद हैं और श्ली ऐसा उक्लेस पर शुलत करते हैं तो रहे की आपको यह अच्छ पर क्लिक करते आपको इंपूर्ड कर राऊचन मिले पर इंपूर्ट करते हैं और यहां पर dismiss करते हैं और क्या करेंगे बैक आएंगे यहां पर manage पर आएंगे और manage पर आने के बाद यहां पर पहले हमको delete करना होगा क्योंकि आपको यहां पर set करने के बाद एक ही ही आप एक बार में set कर सकते हैं अगर आपको double करना है तो आपको subscription लेना पड़ेगा तो सब से पहले मैं इसे डिलेट करता हूं फिर उसे सेट करके आपको दिखाता हूं से इसे डिलेट करेंगे और उस अप्लिकेशन में आएंगे और यहां पर हम करेंगे किस्टमाइस पर क्लिक करेंगे यहां पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंपूर्ड हुआ है मेरा यहां प जैसे हैं यहां पर medium size पर आते हैं यहां पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का है simply आपर AD widget पर कलिक करते हैं तो यह पर देख सकते हैं पूरे तरीके से transparent हो गया है और इसके अंदर सारी चीज़े कुस्टुमाइज कर सकते हैं जिसे के font वगएरा हो गया color वगएरा हो गया सारी चीज़ आप कर सकते हैं जिसे हमका करने के लिए आपको application के अंदर आना है और यहां पर सबसे first में create वाले option पर आना है करना चाहते हैं जिधर भी आप करना चाहते हैं इस साइड उपर साइड नीचे साइड सारी चीज़ आप कर सकते हैं देख सकते हैं वहां पर नीचे होते रहा है और आपको दिख जाएगा और जैसे कि अगर आप करना चाहते हैं कि जिसे वेदर हो गया या फिर आपका कलेंडर हो गया उसे आप चाहते हैं वह भी कर सकते हैं जैसे तो सिंप्ली से हम रेड कर देते हैं और यहां पर इमेज है तो इमेज को अपसिलेट करके इसे भी आप कर सकते हैं जैसे कहाँ पर देख सकते हैं इमेज को अपनी करेंगे और यहां पर कलेंडर है कलेंडर पर खिली करते हैं और यहां पर उपर नीचे पोजिशन हम कर सकते हैं देख सकते हैं देख सकते हैं इसक्रीन का कॉस्टूमाइजेशन आपको कैसा लागा है कमेशने में बता सकते हैं वीडियो लाने की कोशिस करेंगे वीडियो पसंद आएक तो जरू सुकर देजागा लाइक एन चानल पर नहांगा तो कलिजेगा सब्सक्राइब मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडि बार